सारो बावम शाग द्वेपिय ब्राह्मन महासंग विश्णुगरी काई की बैठक विश्णुगर्ण प्रखंड के चौथा गाउं में आयोजित की गई बैठक में चौथा हेटली बोदरा उपरेली बोदरा के ब्राह्मन उपस्तित हुए बैठक के देख्षता राजेश्वर पाठक ने की तोहीं संचालन गंसाम पाठक ने किया बैठक में निर्ण लिया गया कि हर साल की भाद 30 वर्स भी जन्वरी मां के 28 तारीकों अचला सब्तमी के आउसर पर सुर्य पूजन धूमधाम से की जाएगी कि योम हजारी बाग जिर्णा कमिटे के द्वारा किये जा रहे पूजा का भी समर्थन किया जाएगा और बन भोज कारिक्रम भी किया जाएगा बैठक में दिलिव मिश्रा दिलिव पाठक निलेस सब्सक्राइब प्रदीप पाठक की रिपोर्ट क्या बैठक था आज का बैठक साक्रदीपिय ब्रहावनों का बैठक था इसमें से यह ने लिया गया है कि अगला 28 जनवरी सब्सक्राइब करके सुर्ज अचला सप्तमी का पूजन किया आज पांच वर्सों से चला आ रहा है उसी के संबंद में नियने लिया गया कि इस बार भी धूमधाम से सुर्ज सप्तमी का पूजन किजिएगा पूजन हम लोग हैटली बोद्रा के राइस्वर मंदिर है ना मेरा नाम द्रिप्तवार मिश्रा है मेरा घर चौंटा पड़ता है क्या बैठक थी आज क्या निर्ने लिए हम लोग 28 जनवरी को साक दीपिये समाज के लोग सुर्ज सब्तमी का जो तेवहार है हम लोग पिछले पांच वरसों से नीमीत करते आ रहे हैं और इस बार भी बढ़ चड़ करके सुर्ज सब्तमी का कार्जकरम को मनाने का निर्ने लिए हैं उस दिन सुर्ज भगवान का अर्ग हमन और पूजन करने के उपरांत सभी स्वजाति अपने मिल्जूल करके बनभोज का भी कार्जकरम रखा गया है और भगवान सुर्ज से हम लोग आशिरबाद लेंगे जिला उपाध्यक्ष हुए तो आपकी जिला कमीटी हजारी बाग कर रही है प्रोग्राम को हम लोग सब उसमें समर्थन में हैं लेकिन यहां से दूरी पड़ जाने के वज़ह से हम लोग जथावत जो पहले से करते आ रहे हैं अपने जगह को कायम रखने के लिए यहां भी कार्जकरम को हम लोग करेंगे विधिवाद क्या कहाना जाते हैं मैं इनके बात का हार्दिक अभिनादन करते हुए मैं कहाना चाहता हूं कि हम लोग पुरु के भाती इस बर सभी ग्राम हेटली बोद्रा चाउथा चलनिया एवं तिरला विस्नुगर्ण के सामोहित आविजन होता है इस बार बोल झाल